हेलो दोस्तों, नमस्कार। दोस्तों, आज हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं साइंस के ऐसे टॉप क्वेश्चंस की जो एग्जाम ऑफ व्यू से बहुत ही इंपॉर्टेंस है। दोस्तों, अगर इस वीडियो का आपको Pdf चाहिए तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे दिया हूं, वहां से आप इसका Pdf Download कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को शुरू करते हैं बिना किसी देरी के। तो देखिए, यहाँ पे हमारे पास पहला क्वेश्चन है, हाइड्रोजन बम किस अभिक्रिया पर आधारित है? तो हाइड्रोजन बम किस अभिक्रिया पर आधारित है बताइए। हमारे पास चार ऑप्शन दिया गया है, नाभिक विखंडन, नाभिक संलयन, उत्परिवर्तन, संवेग संरक्षण। तो बताइए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा। तो हाइड्रोजन बम जो है किस अभिक्रिया पर आधारित है? तो नाभिक संलयन पर आधारित है। ठीक है, नाभिक संलयन पर आधारित है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं। परमाणु बम किस अभिक्रिया पर आधारित है? परमाणु बम जो है यह किस अभिक्रिया पर आधारित है? नाभिक संलयन, संचरण, संवहन या नाभिक विखंडन। तो बताइए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा। परमाणु बम जो है यह नाभिक विखंडन पर आधारित है। ठीक है, परमाणु बम नाभिक विखंडन पर आधारित है। चलिए नेक्स्ट चलते हैं। रडार के आविष्कारक कौन है? तो बताइए रडार के आविष्कारक कौन है? Frank Whittle, Landsteiner, Albert Teller, Marconi. तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? अल्बर्ट टेलर। ठीक है, ऑप्शन नंबर सी। नेक्स्ट, न्यूट्रॉनों की खोज किसने किया था? तो न्यूट्रॉनों की खोज रदरफोर्ड, पाउली, एंडरसन, चैडविक। बताइए इसमें से किसने किया था? तो न्यूट्रॉनों की खोज जो है वो पाउली ने किया था। ठीक है, न्यूट्रॉनों की खोज किसने किया था? पाउली ने किया था। चलिए नेक्स्ट चलते हैं। आवर्त के नियम की खोज किसने किया था? तो आवर्त के नियम की खोज जो है इनमें से किस वैज्ञानिक ने किया था? हमारे पास चार ऑप्शन दिया गया है, टोरिसोली, आइंस्टीन, जॉनसन, मेंडलीफ। तो आवर्त श्रेणी की खोज किसने किया था? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा मेंडलीफ ने किया था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं। प्रथम नाभिक रिएक्टर किसके निर्देशन में बनाया गया था? पहला जो नाभिक रिएक्टर था वो किसके निर्देशन में बनाया गया था? पाउली, एनरिको फर्मी, मोस्ले या रोजर बैंकन। तो बताइए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा। तो एनरिको फर्मी के द्वारा संरक्षण में बनाया गया था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं। प्रथम हाइड्रोजन बम कब बनाया गया था? प्रथम हाइड्रोजन बम जो था यह कब बनाया गया था? तो हमारे पास चार ऑप्शन दिया गया है, उन्नीस सौ पंचानवे, अठारह सौ पचपन, सॉरी उन्नीस सौ पचपन, अठारह सौ पचपन, उन्नीस सौ तीस और उन्नीस सौ बावन। तो बताइए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा। तो प्रथम हाइड्रोजन बम जो है उन्नीस सौ बावन में बनाया गया था। चलिए नेक्स्ट चलते हैं।
देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन कर रहा है, प्रोटॉन किस प्रकार का कण है? तो प्रोटॉन जो है वो किस प्रकार का कण है? आवेशहीन, धन आवेशयुक्त, ऋण आवेशयुक्त या कोई नहीं। तो बताइए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो प्रोटॉन जो है यह धन आवेशयुक्त कण है। चलिए नेक्स्ट चलते हैं। इलेक्ट्रॉन किस प्रकार का कण है? तो इस इलेक्ट्रॉन जो है यह किस प्रकार का कण है? धन आवेशयुक्त, ऋण आवेशयुक्त, आवेशहीन या कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? इलेक्ट्रॉन जो है यह ऋण आवेशयुक्त कण है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट चलते हैं। न्यूट्रॉन किस प्रकार का कण है? तो न्यूट्रॉन किस प्रकार का कण है? धन आवेशयुक्त, ऋण आवेशयुक्त, आवेशहीन, इनमें से कोई नहीं। तो बताइए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आवेशहीन है। ठीक है, न्यूट्रॉन पर कोई आवेश नहीं रहता है। चलिए नेक्स्ट चलते हैं। परमाणु बम का आविष्कार किसने किया था? तो परमाणु बम का आविष्कार Otto Hahn, Michael Faraday, William Salk या गैलीलियो ने किया था। तो बताइए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो परमाणु बम का आविष्कार जो है वो ऑटो हॉर्न ने किया था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रथम परमाणु बम कब बनाया गया था? तो प्रथम परमाणु बम जो था यह कब बनाया गया था? हमारे पास चार ऑप्शन दिया गया है, 1945, उन्नीस सौ बावन, उन्नीस सौ चौवन और 1932। तो बताइए इसका राइट आंसर क्या होगा? तो इसका राइट आंसर 1945 में बनाया गया था। चलिए नेक्स्ट चलते हैं। इलेक्ट्रॉन की खोज किसने किया था? तो इलेक्ट्रॉन की खोज जो है इनमें से किस वैज्ञानिक ने किया था? Henderson, Rutherford, J J Thomson, James Chadwick. तो बताइए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका राइट आंसर जो है वो हमारा जे जे थॉम्सन ने किया था। ठीक है, इलेक्ट्रॉन की खोज जे जे थॉम्सन ने किया था। दोस्तों आपको कमेंट में जो है वो प्रोटॉन का खोज किसने किया था आपको कमेंट में बताना है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं। देखिए यहाँ पे प्रोटॉन की खोज किसने किया था, अभी मैंने जस्ट ऊपर पूछा, यहाँ पे उसी का आ गया। तो प्रोटॉन की खोज किसने किया था बताइए? रदरफोर्ड, गोल्डस्टीन, डाल्टन या मेंडलीफ ने किया था। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो प्रोटॉन की खोज गोल्डस्टीन ने किया था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है न्यूट्रॉन की खोज किसने किया था? चार ऑप्शन है, Rutherford, James Chadwick, Galileo, Newton. तो बताइए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो न्यूट्रॉन की खोज जेम्स चैडविक ने किया था। चलिए नेक्स्ट चलते हैं। पोलियो के टीका की खोज किसने किया? तो पोलियो के टीका की खोज जो है इनमें से किस वैज्ञानिक ने किया था? Harry, John Harrison, Johnny Salk, J J Thomson, George Z Johnson. तो बताइए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो पोलियो के टीका की खोज जो है वो जॉनी साल्क ने किया था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं।
डायनामाइट के आविष्कारक कौन थे? तो डायनामाइट के आविष्कारक इनमें से कौन से वैज्ञानिक थे? Alfred Nobel, Mendeleev, Torricelli, Michael Faraday. तो बताइए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो डायनामाइट के आविष्कारक थे अल्फ्रेड नोबेल। चलिए नेक्स्ट चलते हैं। पॉजिट्रॉन की खोज किसने किया था? तो पॉजिट्रॉन कण की खोज जो है इनमें से किस वैज्ञानिक ने किया था? पाउली, एंडरसन, जॉनसन, रॉन्टजन। तो बताइए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो पॉजिट्रॉन की खोज जो है वो एंडरसन ने किया था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं। निम्नलिखित में किसकी वेदन क्षमता अधिक है? तो हमारे पास चार ऑप्शन दिया गया है, अल्फा किरण, बीटा किरण, गामा किरण, न्यूट्रॉन। तो बताइए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? किसकी वेदन क्षमता जो है सबसे अधिक है? तो गामा किरणों की वेदन क्षमता सबसे अधिक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, टेलीफोन का आविष्कार किसने किया था? तो टेलीफोन का आविष्कार जो है वो किसने किया था? चार ऑप्शन है, देखिए पहला option Thomas Alva Edison, Galileo, Alexander Graham Bell, G Marconi. तो बताइए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? टेलीफोन के आविष्कारक जो थे अलेक्जेंडर ग्राहम बेल थे। ठीक है, चलिए नेक्स्ट चलते हैं। सोलर सिस्टम को किसने खोजा था? सोलर सिस्टम जो है यह इसकी खोज किस वैज्ञानिक ने किया था? चार ऑप्शन है, कॉपरनिकस, केपलर, आर्यभट्ट, न्यूटन। तो बताइए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? सोलर सिस्टम की खोज कॉपरनिकस ने किया था। चलिए नेक्स्ट चलते हैं। नाभिक विखंडन में ट्रिगर क्या है? तो नाभिक विखंडन में जो है वो ट्रिगर क्या है? इलेक्ट्रॉन, न्यूट्रॉन, पॉजिट्रॉन या प्रोटॉन। तो बताइए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका राइट आंसर जो है वो न्यूट्रॉन हो जाएगा। ठीक है, नाभिक विखंडन में ट्रिगर क्या है? तो न्यूट्रॉन है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वांटम सिद्धांत किसने दिया था? Mendeleev, Madame Curie, Max Planck या विलियम रॉन्टजन ने? तो बताइए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका राइट आंसर जो हो जाएगा वो क्या हो जाएगा? तो मैक्स प्लांक ने दिया था। क्वांटम सिद्धांत के प्रतिपादक कौन थे? तो मैक्स प्लांक थे। चलिए नेक्स्ट, रेडियोधर्मिता का आविष्कार किसने किया था? तो रेडियोधर्मिता का आविष्कार जो है इनमें से किस वैज्ञानिक ने किया था? Henri Becquerel, Albert Einstein, Robert Koch, Landsteiner. तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका राइट आंसर जो हो जाएगा वो हेनरी बेकरेल ने किया था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रसिद्ध बिग बैंग थ्योरी किस मुख्य सिद्धांत पर आधारित है? प्रसिद्ध बिग बैंग थ्योरी जो है यह किस मुख्य सिद्धांत पर आधारित है? पहला है जीनोम प्रभाव, डॉपलर प्रभाव, डी ब्रोगली प्रमेय, ऊष्मागतिकी के सिद्धांत। तो बताइए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? बिग बैंग सिद्धांत जो है किस पर आधारित है? तो डॉपलर प्रभाव पर आधारित है। दोस्तों इसके पहले मैंने पार्ट वन और पार्ट टू वीडियो अपलोड कर दिया है। अगर आपने अभी तक उस वीडियो को नहीं देखा है तो मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दिया हूँ, वहाँ से आप जाके देख सकते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं।
इनमें से कौन सूक्ष्म तत्व है? क्लोरीन, हाइड्रोजन, नाइट्रोजन, ऑक्सीजन। तो बताइए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका राइट आंसर जो है वो हाइड्रोजन हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट, भारत का प्रथम परमाणु रिएक्टर किस नाम से जाना जाता है? ट्रॉम्बे, अप्सरा, अग्नि या नाग? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? भारत का प्रथम परमाणु रिएक्टर जो है यह अप्सरा के नाम से जाना जाता है। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन कर रहा है, इलेक्ट्रॉन के आवेश का निर्धारण किसने किया था? तो हमारे पास चार ऑप्शन है, चैडविक, थॉम्सन, न्यूटन, मिलिकॉन। तो बताइए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका राइट आंसर जो हो जाएगा वो मिलिकॉन हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट चलते हैं। परमाणु में अवस्थित सबसे हल्का कण है। तो परमाणु में अवस्थित जो है सबसे हल्का कण कौन सा है? प्रोटॉन, इलेक्ट्रॉन, न्यूट्रॉन या कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो इलेक्ट्रॉन हो जाएगा। ठीक है, चलिए नेक्स्ट चलते हैं। लकड़ी की आयु ज्ञात करने में सहायक है। तो लकड़ी की आयु ज्ञात करने में कौन सहायक है? कार्बन चौदह, यूरेनियम, कोबाल्ट या पोलोनियम। तो बताइए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा कार्बन चौदह का प्रयोग करते हैं। ठीक है, चलिए नेक्स्ट चलते हैं। पॉजिट्रॉन किसका प्रतिकण है? एंटी पार्टिकल है। पॉजिट्रॉन जो है किसका प्रतिकण है? इलेक्ट्रॉन का, प्रोटॉन का, न्यूट्रॉन का, मेसॉन का। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका राइट आंसर जो है वो इलेक्ट्रॉन का। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं। पृथ्वी की आयु का आकलन किया जाता है। पृथ्वी की आयु का जो आकलन है वो कैसे किया जाता है? यूरेनियम डेटिंग से, कार्बन डेटिंग से, परमाणु घड़ी से या जैविक घड़ी से? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो पृथ्वी की आयु का आकलन जो है यूरेनियम डेटिंग से किया जाता है। चलिए नेक्स्ट चलते हैं। गामा किरण की खोज इनमें से किस वैज्ञानिक ने किया था? रदरफोर्ड, पॉल विलार्ड, रॉन्टजन या बेकरेल। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो गामा किरण की खोज जो है वो पॉल विलार्ड ने किया था। चलिए नेक्स्ट चलते हैं। जीवाश्म की आयु का निर्धारण किसके द्वारा होता है? रेडियो कार्बन डेटिंग से, यूरेनियम डेटिंग से, परमाणु डेटिंग से या इनमें से कोई नहीं। तो बताइए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो जीवाश्म की आयु का निर्धारण जो है रेडियो कार्बन डेटिंग से किया जाता है। चलिए नेक्स्ट, पोल, पोलोनियम की खोज किसने किया? तो इनमें से किस वैज्ञानिक ने जो है पोलोनियम की खोज किया था? रदरफोर्ड ने, हेनरी बेकरेल ने, मैरी क्यूरी, रॉन्टजन ने। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? पोलोनियम की खोज जो है वो मैरी क्यूरी ने किया था। चलिए नेक्स्ट चलते हैं।
अक्रिय गैसों की खोज करने का श्रेय किसे प्राप्त है? तो अक्रिय गैसों की खोज करने का श्रेय इनमें से किस वैज्ञानिक को प्राप्त है? प्रिस्टले, रैमजे को, सीले को, कैवेंडिश को। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? रैमजे को प्राप्त है। अक्रिय गैसों की खोज करने का श्रेय जो है यह रैमजे को प्राप्त है। चलिए नेक्स्ट चलते हैं। डायनामाइट बनाने में किस गैस का प्रयोग किया जाता है? तो डायनामाइट बनाने में जो है इनमें से किस गैस का प्रयोग किया जाता है? नाइट्रोग्लिसरीन, ओलिक अम्ल, लैक्टिक अम्ल या मेलोइक अम्ल। तो बताइए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो डायनामाइट बनाने में नाइट्रोग्लिसरीन का प्रयोग किया जाता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं। हाइड्रोजन बम किसने विकसित किया? तो हाइड्रोजन बम जो है वर्नर वॉन ब्राउन ने, जे जे रॉबर्ट ओपनहाइमर ने, एडवर्ड टेलर ने, सैमुअल कोहेन ने। तो हाइड्रोजन बम किसने बनाया था? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? सैमुअल कोहेन ने बनाया था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं। परमाणु बम का आविष्कार किसने किया था? तो परमाणु बम का आविष्कार जो है किसने किया था? वर्नर वॉन ब्राउन ने, एडवर्ड टेलर ने, सैमुअल कोहेन ने, जे रॉबर्ट ओपेनहाइमर ने। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो इस परमाणु बम का आविष्कार किसने किया था? जे रॉबर्ट ओपेनहाइमर ने किया था। दोस्तों मैं उम्मीद करता हूं कि आपको ये वीडियो बहुत ही अच्छा लगा होगा। अगर आप हमारे चैनल पे पहली बार आए तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि इस तरह का अपडेट आपको सबसे पहले पहुंचे। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।